Hello friends, welcome to my channel. जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, आज गुजरात हाई कोर्ट की हियरिंग थी और ऑनरेबल हाई कोर्ट जज मिस्टर निखिल एस केरियल ने आज ऑर्डर दिया है। सीनियर एडवोकेट्स के द्वारा जो आज दलीलें हुई, उसमें कहा गया कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया की जो एपेक्स बॉडी है, वो गुजरात में आएंगे और स्टेट गवर्नमेंट के साथ मीटिंग करेंगे और इसका कोई हल निकालने की कोशिश करेंगे। जैसा कि दोनों पार्टीज ने हाईकोर्ट को रिक्वेस्ट करी है और वो कोई पॉसिबल सॉल्यूशन निकालने की कोशिश कर रहे हैं। और ये भी फैक्ट है कि यूनिवर्सिटी को जल्दी से जल्दी एडमिशन प्रोसेस जो है वो शुरू करने की आवश्यकता है। तो कोर्ट जो है उन्होंने कॉलेज को एडमिशन प्रोसेस शुरू करने की अनुमति दे दी है। जज साहब ने कॉलेजेस को एडमिशन प्रोसेस शुरू करने की अनुमति दे दी है। जो भी स्टूडेंट्स तीन ईयर के LLB कोर्स में एडमिशन लेने के लिए उत्सुक है, उन सभी को ये रिटर्न में कॉलेजेस करंट सिनेरियो के बारे में बताएगी और ये जो एप्लीकेशन कोर्ट में पेंडिंग है उसके बारे में रिटर्न में कॉलेजेस जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो सबको जाहिर करेगी। 30 जून की डेट को बार काउंसिल ऑफ इंडिया की एपेक्स बॉडी के जो मेंबर की लिस्ट है वो सीनियर एडवोकेट के द्वारा कोर्ट में जाहिर की जाएगी। इसकी नेक्स्ट हियरिंग डेट जो है वो 30 जून है, उस दिन ये जाहिर करेंगे। उसमें एक म्यूचुअल कन्वीनियंट डेट रहेगी जिसपे वो एपेक्स बॉडी के जो मेंबर्स रहेंगे वो गुजरात आएंगे। तो कुल मिलाकर बात यह है कि स्टूडेंट्स के लिए एक गुड न्यूज़ भी है और बैड न्यूज़ भी है कि एडमिशन प्रोसेस तो जल्दी शुरू हो जाएगी, बट जो टॉप की गवर्नमेंट कॉलेजेस है क्या वो बार काउंसिल रिकॉग्नाइज रहेगी, क्या उनका लाइसेंस वापस रिन्यू होगा, क्या स्टूडेंट्स को उन लॉ कॉलेजेस में एडमिशन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। सो क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, आप अपनी राय comment सेक्शन में comment करके बता सकते हो। अगर वीडियो पसंद आया है तो उसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।